अहंकारात पंचितनमात्राणी उभयम इंद्रियम तो इधर जो पंचितनमात्राईं हैं फिर पंचितनमात्राओं से स्थूल भूत और उधर इंद्रियों में एकादश इंद्रिया तो उधर इंद्रियों के बाद कोई परिणाम घटित नहीं होता है और इधर स्थूल भूत के बाद कोई परिणाम घटित नहीं होता है तो ये द्रिश्य कैसा बन गया भूत इंद्रियात्मकम भूत और इंद्रिये स्वरूप वाला बन गया ऐसा इसका दृष्य का स्वरूप है ये अंतिम परिणाम है भूत और इंद्रियां और इनका प्रयोजन क्या है भोग अपवरगार्थम भोग और अपवरग के लिए दृष्यम ये दृष्य होता है तो यहाँ दृष्य का स्वभाव बताया, स्वरूप बताया, प्रयोजन बताया तो कुल इस सब को मिला करके ये दृष्य की परिभाशा हो गई कि दृष्य क्या है? प्रकाश क्रिया स्थिती शीलम भूतिंद्रियात्मकम भोगापुर गार्थम दृष्यम प्रकाश का शील क्या है सत्वगुण क्रिया शीलम रजह क्रिया के स्वभाव वाला रजोगुण है और स्थिती शीलम तमह स्थिती के शील वाला स्वभाव वाला तमोगुण है एते गुणा हा परस पर उपरक्त प्रविभागा हा ये जो तीन गुण हैं ये परस पर उपरक्त एक दूसरे से संस्रिस्ट हैं उपरक्त हैं अलग अलग नहीं है एक दूसरे से उपरक्त होते हुए भी प्रविभागा अलग भी है क्योंकि तीनों का स्वभाव अलग है ना बिलकुल ही भी प्रीत है प्रकाश बिलकुल अलग क्रिया उससे अलग स्थिती बिलकुल अलग तो कह रहें ये परस पर उपरक्त होते हुए भी परस पर संस्रिस्ट भी है और परस पर प्रविभाग भी है इनमें बिलकुल ये मिले हुए भी है उपरक्त भी है और बिलकुल अलग भी है तो कितanda विचित्र एक भगवान का देखू ये रचना संयोग विभाग धर्माना हाँ संयोग विभाग धर्म वाले हैं संयोग धर्म तो क्यों है क्योंकि तीनों को मिलकर के प्रकृति मिल्ग बनती है तो कभी भी इनको अलग नहीं किया जा सकता आएंगे तो तीनों आएंगे जाएंगे तो तीनों जाएंगे हम यह नहीं कर सकते कि चलो हम सत्तु सत्तु को रख लेते हैं और रजोगुन तमोगुन आप जाओ ऐसा नहीं कर सकते हैं तो क्या हैं सैयोग धर्म वाले हैं और विभाग धर्माने विभाग धर्माने मतलग तीनों का अलग-अलग स्वभाव है तो बिलकुल अलग भी है तो संयोग विभाग धर्माने इतरेतर उपास्रयन उपारजित मूर्तयह एक दूसरे की सहायता से इतरेतर उपास्रयन उपारजित मूर्तयह उपारजित मूर्तयमाने अपने स्वरूप को प्रकट करने वाले हैं एक दूसरे की साहथा से ही वो अपने स्वरूप को प्रकट करते हैं जैसे जो गुण उदार आवस्था में होगा तो बागी के दोगुण उसको नीचे से सपोर्ट दे रहे होंगे अटते नहीं है उसकी साहथा करते हैं कि तुम बने रहो हम अभी नीचे हैं हम कोई आपके इसमें बाधक नहीं बनेंगे आप बने रहो अगर ये बाधक बने तो फिर उसके स्वरूप को अटा देंगे तो जब जब भी एक गुण उदार अवस्था में होता है तो दो क्या होते हैं उसके सहयक होते हैं इतरे तर उपास्रे एन एक दूसरे को आस्रे देते हुए एक दूसरे की सहायता करने से एक दूसरे की सहायता से ये उपारजित मूर्त यह ये अपने स्वरूप को प्रकट करने वाले होते हैं स्वरूप प्रकट तभी होगा जब दो की सहायता मिलेगी परस्पर अंग अंगित्वे अपी ये परस्पर अंग अंगी संबंध वाले होते हुए भी एक जो उदार अवस्था में होगा वो तो अंगी होगा और बाकी के दोजियों है वो उसके अंग होंगे सत्वगुण जब उदार अवस्था में है तो सत्वगुण अंगी है और रजोगुण तमोगुण उसके अंग है परस पर अंग अंगित्वे अपी असंभिन शक्ति प्रविभागा हा असंभिन माने मिस्डित असंभिन मतलब अमिस्डित परस पर अंग अंगी संबंध वाले होते हुए भी असंभिन्नह अय मिस्रित असंभिन्न शक्ति ही अय मिस्रित शक्ति वाले होते हैं मने बिल्कुल मिले हुए हैं लेकिन फिर भी मिस्रित शक्ति वाले नहीं अलग अलग शक्ति वाले हैं सत्व प्रकाश शक्ति वाला है रजोगुण क्रिया शक्ति वाला है तमोगुण स्थिती शक्ति वाला है तो परस पर अंग अंगित्वे अपी असंभिन शक्ति ही प्रवी भागा हा ए मिस्रित शक्ति वाले होकर के इनका तीनों का अलग अलग भी भाग भी है तुले जातिये अटुले जातिये हश शक्ति भेदान उपातिना तुले जातिये भी हैं और अटुले जातिये शक्ति वाले भी हैं तुले कैसे हैं तीनों ही गुण हैं तीनों ही नित्ते हैं तीनों ही परिणामी हैं ये क्या होगी इनकी तुलेता अतुले ता तीनों का स्वभावा लग लगे वो प्रेकाश स्वभाव वाला है वो क्रिया वाला है वो स्थीती वाला है तो अतुले जाती है शक्ति भेदानो पाती न हाँ शक्ति भेद के अनुपाती होकर रहने वाले हैं ये तीन गुण मतलब पूरा आपको ना बहुत सूक्षम बात समझा रहे हैं यहां महरिशी व्यास दृष्षे के बारे में और फिर दरस्ता के बारे में बताएंगे तो उसके बाद तो फिर कुछ जानने योग बनता ही नहीं बचता ही नहीं तो वो जो गुण है सत्वरज तमसाम साम्या वस बिलकुल अलग भी है उनका प्रविभाग भी है तुल्य जाती भी है अतुल्य जाती भी है प्रधान वेलायाम उपदर्शितह सन्निधानह गुणत्वे पीचे व्यापार मात्रेन प्रधान अंतरणीतह अनुमितास्तिताह प्रधान वेलायाम प्रधान वेला में अर्थात उदार अवस्था में जब भी कोई एक गुण अपनी उदार अवस्था में होता है तब उपदरिशित सन्निधाना हां अपने स्वरूप को प्रकट करने वाला उपदरिशित मनें प्रकट करने वाला प्रधान वेलायाम उपदर्शित सन्निधाना हां उदार अवस्था में अपने स्वरूप को प्रकट करने वाला गुणत्वे पीचे व्यापारमात्रेन यद्देपी गुणत्वे तो उनका भी बना रहता है तीनों का ही बना रहता है लेकिन एक गुण उनमें उदार अवस् तो उसी को प्रधान वेला कह दिया उदार अवस्था में अपने स्वरूप को प्रकट करने वाला गुणत्वे पीचे व्यापारमात्रेन लेकिन दूसरे जो हैं दो वो कैसे हैं इस समय गोण है जो उदार है वो तो प्रधान है जैसे सत्व उदार है तो सत्व तो प्रधा और रजयोगुन, तमोगुन उस समय गोण है लेकिन गोण होते भी गुणत्वे पीचे व्यापार मात्रेन, व्यापार मात्र से प्रधान अंतरनीता, अनुमित अस्तिता है। अंतर निहित हैं इसी के अंडर में हैं अभी दबे हुए हैं गोण अवस्था में है प्रधान अंतर नीता अनुमित अस्तिता हा पुरुशार्थ करतव्यतया और क्या करते हैं पुरुशार्थ पुरुश के अर्थ मतलब है यहां पर प्रयोजन पुरुश का प्रयोजन ही करत करतव्य है जिनका पुरुष का प्रयोजन क्या है भोग अपवर्ग तो पुरुष को भोग अपवर्ग दिलाने का जो कारिये है वो ही उनका करतव्य है पुरुषार्थ करतव्य तया पुरुष के भोग अपवर्ग रूपी कारिये को या करतव्य को करने वाले प्रयुक्त सा सामर्थ है मतलब अपनी सामर्थ का प्रयोग करने वाले गुणों का ही विशेशन है यी उपादान और सहकारी कारण वाले चुम्बक की तरह से चुम्बक लोहे के नजदीक होने मात्र से ही लोहे को प्रभावित कर देता है ऐसे ये द्रिश चेतन के नजदीक होने मात्र से ही चेतन को प्रभावित कर देता है ये गुण प्रत्यम अंतरेन एक तमस्य वृत्तिम अनुवर्तमानाह प्रधान शब्द वाच्य भवन्ती प्रत्यम अंतरेन प्रत्यम मतलब ज्यान ज्यान का मतलब है यह अभिव्यक्ति प्रत्यम अंतरेन अभिव्यक्ति से अतिरिक्त दशा में जब यह अभिव्यक्ति की दशा में नहीं होते हैं कोई भी उदार अवस्था में नहीं है तब प्रत्यम अंतरेन अभीव्यक्ति से अतिरिक्त दश्या में एक तमस्य वृत्ति अनुवर्तमाना किसी एक ही वृत्ति का अनुसरण करने वाले मतलब साम्य अवस्था में हैं तो साम्य वृत्ति का ही अनुसरण करने वाले हैं क्योंकि वहां किसी एक का उदार नहीं है जो मूल प्रकृति है उसमें तीनों के अवस्था क्या है साम्य है तो एक ही वृत्ति का अनुसरण करने वाले हैं उस समय प्रत्यम अंतरेन अभिव्यक्ति से अतिरिक्त अभिव्यक्ति तो आकर कि कहां होगी? महतत्व में होगी? साम्यवस्था में कोई अभिव्यक्ति नहीं होगी जो इनमें कुछ विशमता आई और जो पहला विकार बना महतत्व, गुद्धी तत्व तो वहां फिर इन तीनों का अनुमान प्रमान से ज्यान होता है तो जो मूल प्रकृति है उसमें कोई अभिव्यक्ति नहीं है इनकी तो प्रत्यम अंतरेने जब ये अभिव्यक्ति में नहीं होते हैं तो अभीव्यक्ति से अतिरिक्त देशा में एक तमस्य वृत्तिम अनुवर्तमाना किसी एक ही वृत्ति का अनुसरन करने वाले प्रधान शब्द वाच्य भवंती प्रधान शब्द से कहे जाते हैं मुल प्रकृति को क्या कहते हैं प्रधान क्योंकि वहाँ एक इवरत्ती बनी हुई है सम अवस्था तो ये वहाँ पर प्रधान शब्द से कही जाते है एतद द्रिश्यम तो कहरें ये जो द्रिश्य है ये एतद द्रिश्यम इती उच्चते इसी को हम द्रिश्य कहते है इन तीन गुणों को ही द्रिश्य कहते हैं क्योंकि बाकी तो सारा फिरी नहीं कहीं विस्तार है त्रिगुण कहीं और ये द्रिश्य कैसा है वो बता रहे हैं इसका स्वरूप क्या है इस द्रिश्य का भूत स्वरूप और इंद्रिये स्वरूप उधर तो पांच भूत बन गई, इधर तो एक आदश इंद्रियां बन गई तो कहरें, भूत भावेन, भूतों के रूप में पृतिव्यादीना, सुक्षम स्थूलेना, परिणमते भूतों के रूप में तो ये, पहले तो सुक्षम भूत शब्द स्पर्श रूप रसगंद जो तनमात रहें और फिर उन से स्थूल भूत पृत्वी जल अगनिवायू आकाश तो उनके रूप में ये तीनों गुण परिणमते परिणमित होते हैं परिवर्तित होते हैं तथा इंद्रिय भावेन और उसी प्रकार से इंद्रिय भाव में भी स्रोत्रादीना सुक्षम स्थूलेन परिणमत इती स्रोत्रादी जो पांच इंद्रियां हैं उनमें स्थूल रूप से और सुक्षम रूप से सुक्षमिंद्रिये और स्थूलिंद्रिये इनके रूप में ये परिणमित होते हैं एकादश इंद्रिये के रूप में परिणमित होते हैं तत्तु न अप्रयोजनम तो ये कह रहे हैं ये जो परिणाम होता है ये बिना किसी प्रयोजन के ऐसे ही परिणाम हो जाता है ऐसा नहीं है बिना प्रयोजन के नहीं होता है अपितु प्रयोजनम उररी कृत्या प्रवर्तते इती भोगा पवरगार्थम ही तत रिश्यम पुरुशस्य इती तो ये बिना ही प्रयोजन के सुक्षम भूत बन जाते ह इंद्रियां बन जाते हैं स्थूल और सुक्ष मिंद्रियां बन जाते हैं ऐसा नहीं है अपी तू बलकि प्रयोजिनम उररी कृत्य प्रयोजिन को स्विकार करके उररी कृत्यमने स्विकार करके प्रवर्तते प्रवृत्त होते हैं और वो प्रयोजिन क्या है भोग पुरुश के भोग और अपवर्ग के लिए ही इस द्रिश्य की प्रवर्त्ती होती है तत्र इस्ट अनिस्ट गुण स्वरूप अवधारनम अभिभागा पन्ना भोगह तो ये भोग और अपवर्ग क्या है उसको समझा रहे हैं अभिभाश्यकार तो भोग क्या है इस्ट अनिस्ट गुण स्वरूप अवधारनम इस्ट मतलब जिसको हम चाहते हैं किसको चाहते हैं हम सुख को चाहते हैं अनिस्ट क्या है जिसको नहीं चाहते हैं नहीं चागते हैं? दुख को तत्र इस्ट अनिस्ट स्वरूप अवधारणम सुख दुख का जो बोध होता है हमें अब रबागा पन्ना अभगा मनें अभेद रूप से अभेद रूप से जो सुख दुख की हमें स्वीकρείती होती है वो क्या है? वो भोग है सुख भी होता है दुख भी होता है और अभेद रूप से उसकी स्विकृति भी होती है अभेद रूप से स्विकृति मतलब भेद नहीं कर सकते कि केवल सुख सुख को लेंगे दुख को नहीं लेंगे उनका दोनों का ही जो स्विकारिय भाव है अमारे अंदर ये ही क्या है भोग है और अपवर्ग क्या है भोक्तो हो स्वरूप अवधारनम अपवर्ग इती भोक्ता के स्वरूप का अवधारन हो जाना ये क्या है अपवर्ग है आत्मा के स्वरूप का अवधारन हो जाना निश्चे हो जाना ये ही अपवर्ग है दोनों तु कहरें इस यह दो ही दर्षन है द्रिश्च की भूग और अपवर्ग सारा द्रिश्य केवल दो ही प्रयोजन से प्रिवृत्त होता है और कोई तीसरा प्रयोजन नहीं है भूग और अपवर्ग सुख दुखादी का भोग और इन दोनों से अत्यन्त मुक्ती अपवर्ग तथाचे उक्तम तो इसके बारे में कहा है इसके बारे में कहा है द्रश्टा और द्रिश्य के बारे में एक आश्चरिय अभिव्यक्त करते हुए भाश्यकार कह रहे है कि आयम्तु खलू त्रिशु गुणेशु करतरीशु ये जो तीन गुण है और ये ही क्या है करता है तो ये करता रूप इन तीनों गुणों में और आकरतरीचे पुरुशे और आकरता रूप पुरुश में जो कैसे हैं तुल्ल अतुल्ले जाती ये तुले जाती वाले भी है और अतुले जाती वाले भी हैं तुले जाती वाले कैसे हैं या तुले जाती किस के लिए कह रही है तुले अतुले जाती वाले ये किस के लिए कहा जा रहा है पहले तु ये बताओ तीनो गुणों के लिए और बोलो सोरे जगरेओ उपर देखो न क्या कहरे हैं आयम तो खलो तरीशू गुणेशू करत्रीशू आ करत्रीश पुरुशे दो के बीच में तुलना कर रही हैं ना गुण और पुरुश पुरुश करता तो गुण है तीन और आकरता तो पुरुश है तो इन दोनों के इन दोनों में और इन दोनों में क्या है ये तुल्य अतुल्य जाती वाले हैं तो तुल्यता क्या है और अतुल्यता क्या है तुल्यता अतुल्यता किसके बीच में देख रही है पुरुश और प पहले तुलेता बताओ, तुलेता क्या है? प्रकृति और पूरुष में तुलेता क्या है? प्रश्न को संजो पहले, प्रश्न क्या पूछा है? पुरुष और गुणों में तुलेता क्या है? और दोनों सत्ता वाले हैं और दोनों नित्ते हैं त्रीगुण भी नित्ते हैं पुरुष भी नित्ते हैं तो ये तुलेता हैं ने दोनों में और अतुलेता क्या है गुण परिणामी है पुरुष अपरिणामी है तयुते लोती है, इसका स्वरूप ही ए, प्रकृति है, तो वा पृणात्वा है, तो वह परिणामी है ये परिणामी है, प्रकृति, तो दोनों को इसलिए कहा, तुल्ले अतुल्ले उपनियमानान उस क्रिया का जो साक्षी है साक्षी मतलब कौन है यहां पर यह जीवात्मा और जीवात्मा भी कैसा है यह एविवेकी तत क्रिया साक्षी नी उपनियमानान उपनियमानान मतलब प्रतिविंबित जो हुए है उन प्रतिविंबित हों का यह किसका साक्षी बनता गुणों का जो प्रतिभिम्ब उसके उपर गिरता है त्रिगुण का बुद्धी में जो एक प्रतिभिम्ब बना उसको इतो देखता है न यह ए विवेकी जो जीव है जब तक इसको विवेक नहीं हुआ तब तक तो तब क्रिया साक्षिनी उपनियमानान सर्वभावा नुप सर्वभावा नुपपन्नान सब भावों को अनुभाव करता हुआ अनुभुयमान मतलब जानता हुआ सब भावों को अनुपपन्नान अननुपश्चन सभी भावों को अनुभाव करता हुआ माने अनुभूय मान जानता हुआ या मानता हुआ ने दर्शनम अन्यत छंकते इती किसी अन्य दर्शन की तो ये शंका भी नहीं करता है ये जो पुरुष है जो ये साक्षी बना हुआ है एविवेक की स्थिती में ये जो जीव है ये ये तीनों गुण जो कुछ भी दिखाते हैं बस वो ही केवल दर्शन है बस वो ही केवल सत्य है ऐसा ही इसका अनुभव होता है इसके अतिरिक्त भी कोई ज्यान हो सकता है इसकी तो ये जीव कल्पना भी नहीं करता है कौन जीव? हम सब जीव हम सब जीव जो कुछ भी हम पांचों इंद्रियों के विशयों का जो हमें ज्यान होता है भोग होता है हमें लगता है कि बस ये इतना ही ज्यान है इसके अतिरिक्त भी कोई ज्यान हो सकता है गुणातीत भी कोई ज्यान हो सकता है उसका तो हमें कभी कलपना ही नहीं करते है इसके अतिरिक्त भी इन विशेयों के अतिरिक्त भी कोई सुख हो सकता है ऐसा तो कभी मन में आता ही नहीं है आपको तो बुद्धी से तो इसलिए आ जाता है क्योंकि शास्त्र पड़ रहे हैं पर शास्त्र को हटा दें तो दिन में जो हम कारिय करते हैं Practically तो उस समय तो कभी आता ही नहीं है न मन में कि इसके अतिरिक्त भी कुछ हो सकता है, सुख, उस समय तो वो वीशे ही अच्छे लगते हैं, वो हमारे मन के अनुकूल मिलें, तो हमें अच्छा लगता है, प्रतिकूल मिलें तो अच्छा, नहीं लगता है, इसके अतिरिक्त भी कुछ होता है, नहीं आता है समझ में, अन्यत छंकते कोई अन्य दर्शन भी हो सकता है ऐसा तो ये शंका भी नहीं करता है सोचता भी नहीं है विचार भी नहीं आता है तव एतव भोग अपवर्गव बुद्धी कृतव बुद्धव एव वर्तमानव कथम पुरुशे व्यपदि शेते इती तो कहरें ये जो भोग अपवर्ग हैं ये तो क्या हैं बुद्धी कृत हैं ये तो बुद्धी में ही घटी तो होते हैं भोग और अपवर्ग भोग का उपर बता दिया ना भोग क्या है भोग क्या है इस्ट अनिष्ट गुण के स्वरूप का गुणों के स्वरूप का अउधारन ये भोग है तो हम अपने को जो सुख दुख होते हैं उनका जो अनुभव होता है उनका जो स्वीकृती है उनको जो हम अभेद रूप से स्विकार करते हैं यही तो भोग है और अपने स्वरूप का अधारण अपवर्ग है यह बताया उपर तो कहरें यह जो भोग अपवर्ग है यह क्या है बुद्धी कृत हैं भोग अपवर्ग बुद्धी में घटी तो होते हैं जब हम सुख दुख दोनों को ग्रहन कर रही हैं हमारा जियान इस प्रकार का अब मैं सुखी हूँ अब मैं दुखी हूँ यह क्या है भोग और जब हम मैं इन दोनों से अपने आपको अलग हटा लेता हूँ तो यह क्या है यह पवर्ग है ज और ये वर्तमान भी किसमें रहते हैं भोग अपवर्ग बुद्धी में तो प्रेशन का उत्तर तो मिल गए आपका बंधन और मोक्ष कहां रहते हैं बुद्धी में दृष्य में रहते हैं गुणों में ही रहते हैं बुद्धी कृतव बुद्धव वर्तमानव कथम पुरुषे व्यपदिशेते तो फिर ये पुरुष में कैसे इनका व्यपदेश कर दिया जाता है कि वो व्यक्ति बंधन में है वो व्यक्ति मुक्त हो गया या होने वाला ऐसा व्यपदेश कैसे किया जाता है उसका उत्तर द लेघें रहें हैं टीरिय यत्रोजयूभां लें तो किसमे वरतमां होती है उसकी स्वामी में राजा में क्योंकि इसेह तश्षह फिलंसिय भोकता ही ठीकियोंकि जैपराजय की भोकता कौफो राजा उसमें व्यपदेश कर दिया जाता है एवं बंध मोक्षव बुद्धव वर्तमानव बुद्धी में ही वर्तमान होते हैं बंधन और मोक्ष लेकिन पुरुशे व्यपदिशे ते लेकिन पुरुश में इनका व्यपदेश कर दिया जाता है क्योंकि पुरुष का प्रयोजन बुद्धी में ही जान से ही परिसमाप्त हो जाता है ये तो क्या है बंधन माने केवल हम बाहर के विशेयों का जो मन में सुख दुखा दी हैं वहीं पर ही हम अपनी यात्रा को समाप्त कर लेते हैं ये ही बंधन है बुद्धे रेव पुरुष अर्थ परिसमाप्ती केवल बुद्धी में ही पुरुष के प्रयोजन की परिसमाप्ती हो जाती है यही क्या है बंधन आत्मा का और तद अर्थ अवसाय मोक्षह और उस पुरुष के प्रयोजन का अपवर्ग में अवसान होता है यही क्या है मोक्षह तो करें एतेन ग्रहन धारण उहापोह तत्व ज्यान अभिनिवेशाह गुद्धव अर्तमानाह पुरुषे अध्यारोपिता सद्भावाह तो जैसे यह बंधन और मोक्ष बुद्धी में होते हैं उसी प्रकार यह भी जान लेना चाहिए कि ग्रहन, धारण, उहा, उपोह, तत्व ज्यान, अभिनिवेश यह सब भी बुद्धी में ही वरतमान रहते हैं और बुद्धी में वरतमान रहते हुए पुरुष में इनको अध्यारोपित कर दिया जाता है ग्रहन क्या होता है? ज्यान जिसका हम ग्रहन करते हैं तो ये ज्यान भी किसमें रहता है? बुद्धी में और धारण मतलब जो संसकार हमने धारण कर लिये चित्त में तो ये भी बुद्धी में ही रहता है उहा मतलब कल्पना उहा करते हैं न किसी चीज की और उपोह मतलब अज्यान को हटाना और तत्वज्यान मतलब विवेक और अभीनिवेश मतलब तत्वज्यान का निश्चे या अपवर्ग का निश्चे तो ये सारे बुद्धी में ही रहते हैं बुद्धव अरतमाना पुरुशे अध्यारोपित सद्भावाः बुद्धी में अध्यारोपित कर दिये जाते हैं पुरुश में अध्यारोपित कर दिये जाते हैं क्योंकि सेही तत्फलस्य भोकता इती क्योंकि वो ही इनके फल का भोगता है इसलिए उसमें अध्यारोपित कर दिये जाते है तो ये द्रिश्य का स्वरूप इन्होंने बताया इसको पढ़के आना द्रिश्य को और थोड़ा सकल आगे बढ़ाएंगे अभी अला शांते शांते शांती ही स्री गुरुभ्यो नमह